Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ बहुत कम दूध से एकदम लच्छेदार रबड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर आपके घर में केवल दो गिलास दूध है तो आप उससे एक बाउल भर के रबड़ी बना सकते हैं, वो भी एकदम मार्केट जैसी लच्छेदार। तो जब भी आपको मार्केट की रबड़ी खाने का मन है और आपको बाहर नहीं जाना, तो आप घर में कम दूध में एकदम परफेक्ट और टेस्टी रबड़ी बना के जरूर ट्राई करिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, इंस्टेंट गाढ़ी रबड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे ले लेने हैं छह ब्रेड। तो जो नॉर्मल ब्रेड आते हैं ना वाले, वो हमने ब्रेड लिए हैं। आप कोई भी बड़े साइज का ब्रेड ले सकते हैं या फिर छोटे साइज का। अब इसके जो साइड्स हैं वो हम निकाल देंगे, क्योंकि जो साइड्स हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट रहते हैं, उससे हमारी रबड़ी का टेस्ट जो है वो अच्छा नहीं आएगा। तो ये इस तरीके से निकाल दें। बाद में आप इसे इस तरीके से बिल्कुल स्क्वायर शेप का कट कर लें। आप रफली चॉप कर सकते हैं, जैसा भी शेप आपको देना हो उस हिसाब से आप चॉप कर लें। शेप मैटर नहीं करता है, केवल इसके हमें छोटे छोटे टुकड़े कर देने हैं। तो यहाँ पे ब्रेड हमने कट कर ली। अब हम दूध में डाल देंगे इलायची। तो यहाँ पे दो ग्लास के जितना दूध है उसमें हम इलायची डाल देंगे। अगर मैं वजन से बताऊँ तो ये आधा लीटर हमारा दूध है। दूध आपको जो है फुल क्रीम लेना है, पैकेट वाला दूध लेना है। और अब हम इसे थोड़े टाइम पकाएंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच चीनी। चीनी ज़्यादा मैं नहीं डाल रही क्योंकि हम बाद में कैरेमल बनाकर इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि जो रबड़ी का टेस्ट है और रबड़ी का जो टेक्सचर कलर है वो बहुत अच्छा आएगा। कंटिन्यू चलाते जाएंगे और चीनी जब मेल्ट हो जाएगी तब हम थोड़ा सा दूध जो है वो अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए अब चीनी जो है वो मेल्ट हो गई है। अब हम एक कलछी भरकर यहाँ पे दूध जो है वो अलग कर लेंगे और इसमें डाल देंगे चार से पांच केसर के धागे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और साथ में फ्लेवर भी अच्छा आएगा हमारी रबड़ी में। अभी इसे चलाते जाना, दूध को हमें गाढ़ा होने तक पकाना है। इसमें हम कोई भी मिल्क पाउडर, कॉर्नफ्लोर कुछ नहीं मिक्स करेंगे। सिंपल रेसिपी है, आपको जब भी मन करे रबड़ी खाने का आप ये बना सकते हैं। बाहर से कुछ भी नहीं लाना है, सिंपल केवल दूध ब्रेड से आप ये बना सकते हैं। और अभी हम साइड की मलाई निकाल देंगे। यहाँ पे जो केसर वाला दूध है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब जैसे जैसे हमारा दूध जो है वो केसर के साथ उबलेगा वैसे ही इसका जो कलर है वो बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर भी काफी अच्छा आ जाएगा। तो इसकी जो साइड की मलाई है वो हम निकालते जाएंगे और इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। करीबन हमें इतना पकाना है कि जो दूध है वो आधे से थोड़ा सा कम बचे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर दिया। अब हम यहाँ पे एक कटोरी चीनी को अच्छे से कैरमलाइज्ड कर लेंगे। तो इसे तवे पर फैला दें इस तरीके से। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। अपने आप ही जो चीनी है वो इस तरीके से मेल्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब मेल्ट हो जाएगी तब हम इसे चलाते जाएंगे और थोड़े टाइम और पका लेंगे जब तक इसका जो कलर है वो चेंज नहीं हो जाता। फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, इसमें पानी वगैरह नहीं डलता। सिंपल आप चीनी डाल दें, फ्लेम को लो करके चीनी मेल्ट कर ले। बाद में इसे चलाते जाएं तो एकदम देखिए इस तरीके से हमारा जो कैरेमल है वो बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए आप।
और साइड में दूध देख लेते हैं अब हम। ये देखिए दूध आधे से कम बचा है, देख सकते हैं आप, एकदम परफेक्ट और गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। इस स्टेज में हम इसमें हमारा जो कैरमल है वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे ये जो कैरेमल है वो ऐड कर देंगे और कंटिन्यू इसे चलाते जाना है, वरना ये जो है कैरेमल जम जाता है, इसीलिए आपको कंटिन्यू चलाते जाना है और इसे अच्छे से मेल्ट हो जाने देना है। अभी देखिए जम गया, लेकिन जब इसे कंटिन्यू चलाएंगे अच्छे से जो है मेल्ट हो जाएगा। कैरेमल मेल्ट होने के बाद हम यहाँ पे ब्रेड डाल देंगे और ब्रेड डालते ही इसे अच्छे से मिलाएंगे, जिससे कि जो ब्रेड है उसके लम्स ना रहें, थोड़े से लच्छे रहेंगे, जिससे कि रबड़ी जो है वो बहुत अच्छी लगेगी। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देना है और ब्रेड डालने के बाद आप नोटिस करेंगे इसमें गाढ़ापन आ गया है और यहाँ पे हमारी जो रबड़ी है बनके एकदम तैयार है। गैस को ऑफ कर लेंगे और इसे हम रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद ये देखिए, अब जब ये ठंडी हो जाती है तब इस तरीके से इतनी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी और एकदम परफेक्ट lachedar rabdi बन जाएगी। अब इसे हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे और ऊपर से गार्निश करेंगे बारीक कटे पिस्ता, बादाम और साथ में चिरौंजी। इससे ये देखने में बहुत अच्छी लगेगी। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी इंस्टेंट रबड़ी तैयार है, वो भी बहुत कम दूध के साथ। तो जब भी आपको रबड़ी खाने का मन है, आप कम दूध में घर में रबड़ी बना सकते हैं। बनाने में बहुत आसान है, टेस्ट में बहुत अच्छी लगती है, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।